हाय दोस्तों ये चैनल प्योरली murrel farming का है दोस्तों। मैंने ऑलरेडी तेलुगु में भी वीडियो बनाना शुरू कर दिया है। फार्मर्स के लिए जो भी लॉस हो रहे हैं, सफ़र हो रहे हैं और सीड मर जा रहा है ये, ये वीडियो हिंदी यूज़र्स के लिए दोस्तों, जिसको भी तेलुगु नहीं आती है उनके लिए बनाया गया है। तो मोस्ट मोस्टली बहुत सारे यूज़र्स रहेंगे हिंदी हिंदी जानने वाले सारे देश में। तो सिर्फ तेलुगु में वीडियो बनाने से फार्मर को यूज़ नहीं रहेगा, तो मैंने सोचा कि हिंदी में भी वीडियो बनाया जाए और फार्मर को सारे डिटेल्स दिया जाए फ्री में दोस्तों, फ्री ऑफ कॉस्ट है ये, तो no need to pay anything. So in future if you need, अगर फ्यूचर में अगर आपको किसी को ज़रूरत पड़ती है ट्रेनिंग की तो हम सोचेंगे। तो ये प्योरली murrel farming का है दोस्तों, ठीक है। आप इस चैनल में आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सीड कैसे जनरेट करना है और फीड भी कैसे जनरेट करना है ये भी डिटेल्स मिलेंगे आपको। एनवायरनमेंट से आपको मरल का सारा कुछ खाना रहता है ना दोस्तों, मरल जो भी खाती है नॉनवेज, एक बात याद कर लें, मरल जो भी खाती है नॉनवेज, मैं बार बार बोल रहा हूँ कि नॉनवेज नॉनवेज नॉनवेज, मरल सिर्फ नॉनवेज खाती है दोस्तों। नॉनवेज का फीड जो होता है ना उसको हम एनवायरनमेंट से कैसे जनरेट करते हैं, ये नॉर्मली फ़िश फार्म में कैसे पलती है मरल फीड सीड खा के नेचुरली जो मिलता है, तो उसी फंडे में हम आपको सारा कुछ डिटेल्स देने वाले हैं। तो मेन इशू है ये वीडियो बनाने का कि हिंदी यूज़र्स के लिए जो भी तेलुगु नहीं जाते उनके लिए सेपरेट वीडियो बनाया गया है दोस्तों। सब्सक्राइब करें और लाइक करें, और आने वाले फ्यूचर में और आपको सारे कुछ डिटेल्स मिलने वाले हैं फ्री ऑफ कॉस्ट दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सारे डिटेल्स मिल जाएंगे, तो सब्सक्राइब करिए। और ये वीडियो से मैक्सिमम जो सीड माफिया और फीड फीड माफिया है ना दोस्तों, पता होगा, जो सीड बेचते हैं, छोटा छोटा बच्चा दे देते हैं मरल का, स्नेक हेड का, और एक एक बच्चा सात से लेके दस रुपये तक सेल करते हैं और बोलते हैं कि बायोफ्लॉक में मरल पलेगा और आर एस सिस्टम में भी मरल पलेगा, उसके लिए इतने लाख और इतने करोड़ खर्चा करना पड़ेगा, ओके। और बच्चा भी मर जाता है, लास्ट में वो बोलते हैं कि फार्मर की गलती है, तुमने सीधा फार्मिंग नहीं किया। तो ये सारे बातें आती हैं दोस्तों। तो ये सारे बातों से आपको छुटकारा मिल जाएगा आपको ये वीडियोस देखने से, ठीक है दोस्तों। हमारे देश में ना ये जेन्युइन फार्मर्स की वीडियोस नहीं आ रही है murrel farming पे, जो भी आ रही हैं दो दलाल रहते हैं ना दोस्तों, जिनको सिर्फ पैसा कमाना ही मतलब रहता है, तो वो वो लोग बना रहे हैं, ठीक है। वो वो लोग वीडियो बना रहे हैं, वो भी जेन्युइन नहीं बना रहे हैं। एक बंदा बोलता है कि मैंने एक टन निकाल दिया, दो टन निकाल दिया प्रोडक्शन, ओके, उसका प्रोडक्शन का सो एंड सो है। तो आप ऐसे पूरे बातों में ध्यान ध्यान ना दे दोस्तों। इस चैनल से आपको जेन्युइन न्यूज़ मिलेगी murrel farming की, और विदाउट लॉस आप murrel farming कर पाएंगे नेचुरली, आपके घर के पास रहते हुए, आपके फार्म के पास रहते हुए दोस्तों। तो आप सब्सक्राइब कीजिए। तो नॉर्मली क्या होता है दोस्तों, अगर आप ये मरल वीडियो देख रहे होंगे तो आपको at least four to five months का किड होना पड़ता है आपको murrel farming के लिए। फार्मर को ना जनरली ये वाला साइज़ देना पड़ेगा, और जो फिशरी डिपार्टमेंट हो, जो भी seed प्रोडक्ट प्रोडक्शन निकालता हो, वो एटलीस्ट चार से पाँच महीने पालने के बाद, उसके बाद वो, वो बच्चा जाके, मरल का बच्चा जाके एटी टू हंड्रेड ग्राम्स या वन टेन ग्राम्स होता है दोस्तों, तब जाके वो फार्मर को देंगे तो तब फार्मर कर पाएगा, फार्मिंग कर पाएगा। और नेचुरली तब जाके उसको एटलीस्ट समझो कि एक सौ गज़ में अगर वो फार्मिंग करता है तो तब उसको एक से दो क्विंटल या तीन क्विंटल मछली निकलती है, बेस्ड ऑन the quantity, तुमने जितना क्वांटिटी छोड़ा है एक सिक्स मंथ्स के बाद। तो नॉर्मली ऐसा नहीं हो रहा है दोस्तों। मैंने हमारे इधर से स्टेट तेलंगाना और आंध्रा में भी देखा है और इंडिया में भी यही हाल है। छोटा छोटा बच्चा मरल का रहता है ना दोस्तों, दस से पंद्रह दिन, बीस दिन, मैक्सिमम तीस दिन, ये वाले बच्चे को ना पता नहीं ये लोग कहाँ से ला रहे हैं। आ, मुझे लग रहा है कि ये इंडोनेशिया ला इंडोनेशिया से ला रहे हैं। इंडोनेशिया में मरल का बहुत सारा बच्चा प्रोडक्शन निकलता है। वो लोग कंटेनर में डाल के ना भेज देते हैं शिपों में। बहुत सारे इंडोनेशियन फार्मर से इधर लेके आते हैं, बहुत सस्ते में आता है वो। और इधर मरल मैक्सिमम साउथ में, इधर केरला में और तमिलनाडु में फार्मिंग की जाती है मरल की। और इधर बंगाल में, वेस्ट बंगाल में और बंगाल देश में है ना, वहाँ पे करते हैं दोस्तों मरल की फार्मिंग। तो वहाँ से बच्चा आने के कारण क्या होता है ना दोस्तों, बच्चा इतनी दूर जर्नी करने से ना वो छोटा रहता है और उसका वो बी, बीमारी की क्षमता जो रहती है ना, बीमारी हैंडल करने की क्षमता, तो वो भी बहुत कम रहती है। तो उस सिनारियो में वो बच्चा वहाँ से इतनी दूर आने पे क्या होता है ना, तो एक स्ट्रेस को स्ट्रेस में चले जाती है, तो मैक्सिमम आपको डेथ हो जाती है बच्चे की। ये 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 फार्मर्स फार्मर्स जो है ना, इतने सारे डेथ का अगर समझो कि एक हज़ार बच्चा लाए हैं वो लोग, तो इसमें से सेवन हंड्रेड एट हंड्रेड बच्चे मर गए हैं। तो फार्मर परेशान हो जाता है कि पूछता है कि seed जो प्रोवाइड किया है उसको पूछता है, तो वो बोलते हैं कि तुमने ऐसे किया ऐसे किया उसीलिए मर गए। तो मेन रीज़न नहीं बोलते हैं ये लोग, seed माफिया जो फीड माफिया है ना, तुमने एक ही लाया होगा, तुमने ऐसे पानी रखा होगा, हाँ तुमने ऐसा देखा होगा उसीलिए seed मर गया, तो फिर से हम seed दे देंगे, आप निश्चिंत रहिए, ऐसा बोलेंगे, ठीक है। उनको चाहिए पैसा, seed माफिया और फीड माफिया को। मगर आपको ये सारे बातें डिटेल्स क्या हो रही है मार्केट में murrel farming के बारे में, और दलाल कैसे बैठे हैं मुंह खोल के, और उसका मीडिया जो होता है ना मेन स्ट्रीम मीडिया, वो कैसे झूठ बोल के ना फार्मर को धोखा दे रहा है। और जो यूट्यूबर्स भी बैठे हैं यूट्यूब में वो लोग भी इसको दलालों के पास पैसे लेके कैसे प्रमोट करें, ये सारे बातें आपको मिलेंगे दोस्तों, ठीक है? यहाँ पे और विदाउट एनी कास्ट, ठीक है? आपको कोई भी पैसा पे करने की ज़रूरत नहीं है। और मैं ये भी नहीं बोलता कि आपको ट्रेनिंग अटेंड करो, मैं ट्रेनिंग में कुछ भी नहीं देता, फ्यूचर देखेंगे हम क्या होता है। ट्रेनिंग से आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला। अभी सारी जो ट्रेनिंग से भी अच्छी वैल्यूबल इन्फॉर्मेशन ना दोस्तों आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। तो नॉर्मली क्या होता है ना, ये बच्चा मैक्सिमम आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा दोस्तों, चार से पाँच महीने का बच्चा सूटेबल होता है murrel fish farming के लिए। मगर यहाँ पे क्या हो रहा है ना, एक एक थर्टी डेज़ का ट्वेंटी डेज़ का बच्चा देते हैं मरल के फार्मर को, तो मैक्सिमम ना वहाँ पे डेथ हो जाती है बच्चों की। नाइन्टी परसेंट किड्स मर जाते हैं, वो एक दस परसेंट जो थाउजेंड में से एक हंड्रेड बच जाती हैं, और उनको ना लॉन्ग टर्म के लिए फार्मिंग करना पड़ता है कि like twelve months fourteen months, तब जाके वो एक के जी की आती हैं। और उसमें भी ना वो सीड माफिया का जो सीड रहता है ना, वो सीड नहीं खाती मरल। नॉर्मली ये मरल जो रहते हैं ना, शिकारी है शायद दोस्तों, शिकारी टाइप की फिश है ये। ये जो सीड माफिया का, फीड माफिया का सीड है ना, फीड वो नहीं खाती है, उसको नेचुरल फूड देना पड़ता है। तो आपको ना सारे डिटेल्स क्लियरली मैं आने वाले वीडियोस में दे दूंगा, नेचुरल फूड क्या क्या है मरल को और कैसे खाती है वो, ठीक है दोस्तों। आप सब्सक्राइब करके रखना, शेयर करना, कोई भी फार्मर फ्यूचर में जाके लॉस ना होए और ये दलालों के बातों में ना आए और मरल को फार्म करने की सारी की सारी जानकारी आपको मिल पाए, ठीक है दोस्तों। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। पहले फार्मर का जो प्रोसेस रहता है, फार्मिंग प्रोसेस, हम आर एस में करना चाहते हैं या बायोफ्लॉक में करना चाहते हैं या नेचुरल पॉन्ड में करना चाहते हैं दोस्तों, तो ये सारे डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। मैक्सिमम ये जो सीड फीड माफिया और मीडिया जो मदद कर रहा है इन लोगों को, ये लोग आपको इंकरेज नहीं करेंगे। किसके लिए इंकरेज नहीं करेंगे? जो नॉर्मली पॉन्ड कल्चर में हम करते हैं ना सिंचाई फार्मिंग, वो वो प्रोसेस को ये लोग ना इंकरेज नहीं करेंगे। क्यों इंकरेज नहीं करेंगे, ये क्वेश्चन राइज होता है दोस्तों। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, आप इंकरेज करने से क्या होता है ना नेचुरल पॉन्ड कल्चर में, तो वो लोगों को ना बायोफ्लॉक टैंक बचाने का पैसा नहीं निकलेगा फार्मर के पास से, और R S culture, R S process बनाने के लिए उसको एयर ब्लोअर और पूरे टैंक बनाने का खर्चा नहीं निकलेगा, तो इनको लॉस आएगा, फ़ायदा नहीं होगा। तो इसी बात का ना ये लोग फ़ायदा उठाते हैं और बोलते हैं कि बायोफ्लॉक में बच्चा बच्चा अच्छा खासा प्रोडक्शन आ जाता है और आर एस में अच्छा खासा प्रोडक्शन आता है, कोई भी मछली को ले ले दोस्तों आप, कोई भी मछली को ले ले, ये तो ये सारे ना जो पैसे ज़्यादा खर्चा करवाएँगे आपको, वो वाले प्रोसेस को ये लोग एक्सप्लेन करेंगे हाँ तो चाहे उनको फ़ायदा मिल सके। जो बायोफ्लॉक टैंक बनाने के लिए ताड़ पुल हो हाँ ठीक है, और ब्लोअर हो, एयर ब्लोअर हो, और उनका जो भी सेटअप रहता है ना बायोफ्लॉक का, सीमेंट टैंक का हो या वो मेश, आयरन मेश का जो सेटअप है, ये सारे के सारे पैसे फार्मर से निकालने की कोशिश करते हैं दोस्तों। तो आपको ना इस चैनल सब्सक्राइब करने पे आपको सारे ये डिटेल्स पूरे मिल जाएँगे, कैसे फार्मर धोखा खा रहा है, और आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ज़्यादा खर्चा करना नहीं है, और नेचुरल पॉन्ड में कैसे करना है। नेचुरल पॉन्ड का मतलब मैंने सौ एकड़ दो सौ एकड़ का नहीं बोल रहा है दोस्तों, स्मॉल स्केल में और लार्ज स्केल में आप कैसे प्रोडक्शन निकाल सकते हैं मरल की, तो ये सारी जानकारी आपको मिलेगी दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करने पे। आने वाले फ्यूचर में सारे बैक टू बैक आपको वीडियो बनाएँगा मैं, तो फ्री में, फ्री ऑफ कॉस्ट कैसे मरल को हम खाना खिला सकते हैं फीड, ठीक है, नेचुरल से। और seed mafia two hundred, one fifty to two hundred तक सेल कर रहा है दोस्तों फीड, मरल का फीड, ठीक है। वो बोलता है कि यही फीड डालने पे आपका मरल का ग्रोथ आएगा, ठीक है। और सीड भी, वो सीड माफिया बोलेगी कि यही सीड, हमारा सीड फला फला बंदा से लोगे ना भैया, तो वही सीड डालने से आपका मरल का ग्रोथ अच्छा रहेगा और मोर्टालिटी नहीं आएगी। तो ऐसे बोल के ना वो यूट्यूबर के पास जाते हैं, उसको थोड़ा पैसे खिला देते हैं, वो प्रमोट करने लगता है दोस्तों। तो लास्ट में क्या होता है कि फार्मर लास्ट में आ जाता है। जी हाँ दोस्तों, ये पूरे जानकारी आपको मिल जाएगी। सब्सक्राइब करें दोस्तों और शेयर भी करें और लाइक भी करें। और ये इन वीडियो से दलालों को बहुत परेशानी होने वाली है दोस्तों, आप फिक्र ना करें, कमेंट्स है, नेगेटिव कमेंट्स आएंगे, क्योंकि ये दलाल नहीं चाहते कि उनका इनकम चले जाए। तो ये वीडियो से ना जो फ्री ऑफ नॉलेज शेयरिंग की वजह से हम जो हमारा नॉलेज शेयर कर रहे हैं फार्मर्स को, जो जेन्युइन फार्मर हैं उनको जो लॉस नहीं होना है, तो इस मतलब से हम वीडियो बना रहे हैं दोस्तों। इसकी वजह से ना इनको लॉस होने वाला है, ठीक है, इनको फ़ायदा नहीं आएगा सीड माफिया और फीड माफिया को। तो आप जैसे स्क्रीन में देख पा रहे हैं दोस्तों, ये मरल का फार्मिंग करने वाले फार्मर को देने का साइज़ है, सजेस्टेबल साइज़ है। ये साइज़ ना एटलीस्ट थ्री इंच से फोर इंच रहेगा दोस्तों, और eighty to one ten grams रहेगा मरल का बच्चा। तो ये वाले बच्चे को ना इंडोनेशिया हो या बंगाल हो या चेन्नई हो, तमिलनाडु या केरला, ठीक है, Indonesia, Malaysia, Bengal, West Bengal, Kolkata, ये वाले फार्मर्स ना ये वाले सीड को लेते हैं, at least four to five months वाला सीड।
ठीक है, ये सीड सजेस्टेबल है फार्मर्स के लिए। अगर ये सीड अगर फार्मर को मिलता है ना तो mortality ratio at least five five to ten percent रहेगा दोस्तों। ठीक है, मोर्टालिटी बहुत कम रहेगा इसमें, मैक्सिमम फार्मर को लॉस आने का चांस नहीं रहेगा। मगर ये सीड माफिया ना आपको छोटा सा छोटा बच्चा लगा देंगे और बोल देंगे कि अच्छा ग्रोथ आएगा, ठीक है, लास्ट में फार्मर को ना लॉस आ जाता है, नाइन्टी परसेंट डेथ हो जाती है किड्स की, मरल के, स्नेकेड की, तो यहाँ पे ना मैक्सिमम उसको लॉस आ जाता है। तो आपको ना मैक्सिमम कभी भी अगर फर्स्ट स्टेप ये है कि आपको अगर सीड करना है, फार्मिंग करना है मरल की, तो ये वाला सीड को लेना है दोस्तों, फोर टू फाइव मंथ्स वाला, और जो eighty to hundred one ten gram और at least four to five inch रहे, ठीक है, फोर टू फाइव इंच का साइज़ जो रहता है ना वो वाला आप स्क्रीन में देख पा रहे होंगे, ये वाले साइज़ के मरल को लेना पड़ेगा आपको, तब जाके आपको बेस्ट रिजल्ट्स आएंगे दोस्तों। ठीक है, मेरा इंटेंशन यही है हिंदी में बनाने की कि तेलुगु सबको नहीं आती है, नॉर्थ इंडियन पीपल को, तो नॉर्थ इंडिया के जो फार्मर्स हैं उनको तेलुगु नहीं आती, जो बंदे तेलुगु नहीं जानते, हिंदी फार्मर्स हैं जो हिंदी जानने वाले हैं, उनके लिए भी वीडियो बनाए ताकि सब कुछ डिलीवरी हो सके, नॉलेज फ्री ऑफ नॉलेज आपको भी शेयर कर पाऊँ ताकि मेरे फार्मर भाइयों को लाश ना आए मेरे देश के। ठीक है, ये इंटेंशन यही है दोस्तों, मेन इंटेंशन दो दलाली से बचें और आने वाले दिनों में आप फ्री ऑफ कॉस्ट में सीड कैसे जनरेट करते हैं ये भी वीडियो बनाएंगे दोस्तों, और फ्री ऑफ कॉस्ट फीड कैसे जनरेट करते हैं वो भी बताएंगे आपको। Maximum thirty to forty rupees में आपको वन के जी मरल कैसे प्रोडक्शन निकालना है, वन के जी मरल दोस्तों। जी हाँ, मार्केट का प्राइस है फाइव हंड्रेड आज मरल लाइव फिश का एटलीस्ट, तो आप at least thirty to forty rupees में आपको वन के जी मरल का प्रोडक्शन कैसे निकालना है ये सारी जानकारी आपको मिलने वाली है दोस्तों, फ्री ऑफ कॉस्ट। आपको कहीं पे भी जाना नहीं है, आपको ट्रेनिंग अटेंड करना नहीं है, पैसा पे करके, और वो धोखे वाला जो ट्रेनर देता है वो अपना पैसा कमा के आपको छोड़ देता है बीच रास्ते पे, तो ये वाले आपको न, इतने सारे इश्यूज नहीं आएंगे। ठीक है, और कम से कम में थर्टी से लेके चालीस रुपये के अंदर आपको एक के जी मरल का प्रोडक्शन कैसे निकालना है और सस्ते से सस्ते में अपने इंडिया के दोस्तों को, हमारे भाई बहन को कैसे खिलाना है मार्केट में और मार्केटिंग भी कैसे करना है, ये सारी जानकारी आपको मिलेगी दोस्तों। सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। हाँ, पॉजिटिव कमेंट्स ऑलवेज welcome. अगर कोई दलाल सीड माफिया, फीड माफिया का है और वो नेगेटिव कमेंट्स करना चाहता तो हम भी उससे लिपट लेंगे उसके चैनल को। ठीक है दोस्तों, बाय बाय दोस्तों, याद रखें, सब्सक्राइब कीजिए।